हेलो गाइस, आज हम ऐसे 5 SEO hacks के बारे में यहाँ पर डिस्कस करने वाले। उसके बाद मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि एक साइट जो कि ऑलरेडी रैंकिंग में था लेकिन वो अभी रैंकिंग में नहीं है, और उसके साथ साथ उसका एक कंपैरिजन में 2-3 साइट रैंक कर रहे हैं, वो क्यों रैंक कर रहे हैं और वो जो पहले जो साइट वो रैंक क्यों नहीं कर रहे, इसके बारे में आज मैं डिटेल में बात करूंगा। So without any further delay हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सो नंबर 1 जो SEO hacks है, जो मेरी तरफ से मैंने जो एक्सपीरियंस किया, जो रिसर्च करने के बाद जो मुझे मिला वो है कि जब ब्लॉगर ने वेबसाइट करना स्टार्ट कर दिया, वो नीश रिसर्च करने के टाइम रिवर्स इंजीनियरिंग SEO नहीं करते। ये क्या है रिवर्स इंजीनियरिंग? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक नीश के ऊपर काम करने के लिए डिसाइड कर चुके तो आपको देखना पड़ेगा उस नीश में और जो कंप्यूटर रैंक कर रहे हैं, ठीक है, उस साइट का एज क्या है, वो उस एज में कितना टॉपिकल अथॉरिटी ऑलरेडी बनाया, ठीक है। तो आप जिस नीश के ऊपर काम करोगे, जिस टॉपिक के ऊपर आप अथॉरिटी बनाओगे, तो उसके लिए आप अपने कंप्यूटर रिवर्स इंजीनियरिंग करके उसका ईच एंड एवरी डाटा आपको निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले जो चीज़ आपको देखना पड़ेगा कि ऐसे कौन से कीवर्ड पर वो ज़्यादातर ट्रैफिक ले रहे हैं। अगर एक साइड में 100 या 200 पोस्ट पब्लिश कर चुका है तो उसका मतलब ये नहीं कि सारे पोस्ट गूगल में इंडेक्स हो जाएगा, ठीक है, और सारे पोस्ट गूगल के फर्स्ट पेज में रैंक होगा, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे पेज इंडेक्स नहीं होते, उसका टाइम भी लगता है, और जो कीवर्ड ईजी हम लोगों को लगता है और टारगेट करने के बाद ऐसे बहुत सारे कीवर्ड रैंक नहीं करता, ठीक है। तो आपको देखना पड़ेगा आपका जो कंप्यूटर है जो ऑलरेडी रैंक कर रहे हैं वो कौन सी कौन सी कीवर्ड है, और जो कीवर्ड पर रैंक कर रहे हैं वो कौन सी पेज है, ठीक है। तो आप उस पेज को ध्यान से चेक करना पड़ेगा, ठीक है। और उसके बाद आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी एंकर टेक्स्ट के ऊपर वो बैकलिंक्स बार बार क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप वो देखोगे तो उसके बाद आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपका मेन कीवर्ड क्या हो सकता है, ठीक है। क्योंकि ज़्यादातर लोग यही करते हैं कि जो मेन कीवर्ड होता है जिसको वो गूगल में रैंक करना चाहते हैं उसको ही as a anchor text create करता है बैकलिंक्स के टाइम्स, ठीक है। तो रिवर्स इंजीनियरिंग करने के बाद आपको पता चलता है कि ऐसे कौन से कीवर्ड के ऊपर आपका कंप्यूटर रैंक कर रहा है, ठीक है। टॉप जो पेजेस गूगल में वो रैंक कर रहा है उसका कंटेंट का स्ट्रक्चर क्या है आपको वो पता चलता है। उसके बाद आता है कि उसका बैकलिंक्स प्रोफाइल का, ठीक है, उसका do follow backlinks कितना है, नो फॉलो बैकलिंक्स क्या है, उसका एंकर टेक्स्ट का रेशियो क्या है, ठीक है। ये आपको पहले रिसर्च करने के रखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आप जिस नीश के ऊपर काम करना चाहते हो तो उसी नीश में आपको मिनिमम 5 से 10 कंप्यूटर को ऐसे रिवर्स इंजीनियरिंग करके डाटा को कलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है।
तब जाके आपको आइडिया मिलेगा कि आप कौन सी स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे, ठीक है। तो आपका पूरा ओवरऑल एक स्ट्रक्चर वहाँ पर हो जाएगा कि आप कौन से कौन से कीवर्ड को टारगेट करोगे, एक एक कीवर्ड को टारगेट करने के लिए आपको कितना कंटेंट डालना पड़ेगा, ठीक है, और एक एक कंटेंट में आपको कितना वर्ड राइट करना पड़ेगा, ठीक है, आप बैकलिंक्स कहाँ से क्रिएट करोगे, do follow कितना करना पड़ेगा, और प्रोफाइल लिंक कितना पड़ेगा, forum link, web to links और गेस्ट पोस्ट वगैरह, ठीक है। ऐसे तरह बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको रिवर्स इंजीनियरिंग करके मिल जाएगा। तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हो SEMrush, Ahrefs, ठीक है। तो इसी तरह टूल का आप यूज़ कर सकते हो। तो उसके बाद आते हैं नंबर 2 में जो है वो है इंटरनल लिंक। तो इंटरनल लिंक तो हम लोग बहुत सारे करते हैं, लेकिन सबसे जो इम्पोर्टेंट पार्ट है, आपको उस पेज में इंटरलिंक करना है जिस पेज से बहुत सारे बैकलिंक्स लिंक जूस फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो अगर मान के चलो आपका वेबसाइट में एक पेज है, तो वो है कि आपका वेबसाइट के अंदर एक पेज हो सकता है जैसे कि yourdomain.com/best pressure cooker under $100, ठीक है। तो इस कीवर्ड में अगर आप एक पेज को टारगेट कर रहे हो तो ये जो पेज होगा ना, तो मान के चलो ये आपका मेन कीवर्ड हो गया कि best pressure cooker under $100, ठीक है। तो इस कीवर्ड को आपने उस पेज में टारगेट कर रहे हैं और उसके बाद आपने क्या किया, उस कीवर्ड को रैंक करने के लिए आपने उस पेज में बहुत सारे बैकलिंक्स क्रिएट किया, ठीक है। तो उस पेज में ऐसे अगर आप बैकलिंक्स क्रिएट करते रहोगे तो उसमें क्या होगा कि बैकलिंक्स का जूस जो है ना वो उस पेज में बहुत सारे इंक्रीज होते जाएंगे, ठीक है। तो इंटरलिंकिंग में आपको एक चीज़ ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप जिस पेज में इतना सारा बैकलिंक्स क्रिएट कर रहे हो, आप उस पेज से दूसरे पेज को इंटरलिंकिंग करो, ठीक है। तो इंटरलिंकिंग का यहाँ पर भी स्ट्रैटेजी आपको देखना पड़ेगा कि जिस पेज का ऑलरेडी लिंक जूस है, जो ऑलरेडी आप वर्किंग में काम कर रहे हैं, जो ऑलरेडी रैंक कर रहे हैं, ठीक है, आप उस पेज से दूसरे पेज पर जो ऑर्फन पेज हम लोग कहते हैं, जो किसी और पेज से अभी तक इंटरलिंक नहीं हुआ है, ठीक है, उस दोनों पेज में आपको इंटरलिंकिंग करना पड़ेगा, ताकि जिस पेज में आप बहुत सारे बैकलिंक कर चुके हैं उसका जो लिंक जूस है वो भी एक ऑर्फन पेज जो होता है जिसका आपने अभी तक बैकलिंक्स नहीं क्रिएट किया, वो भी क्या होगा, लिंक जूस उसमें फ्लो होते रहेगा, ठीक है। लिंक जूस जब फ्लो होते रहेंगे ना तो उसमें क्या होगा कि वो जो लिंक, वो जो आप दूसरे जो पेज होगा जो अभी तक आपने बैकलिंक्स नहीं क्रिएट किया, ठीक है, आपने उससे बैकलिंक्स क्रिएट किया से बेस्ट प्रेशर कुकर अंडर 100 के ऊपर, ठीक है, लेकिन आपने और एक कीवर्ड को टारगेट किया जिसका कीवर्ड हो सकता है कि बेस्ट प्रेशर कुकर अंडर $300 या $200, ठीक है। तो ऐसे तरह से बहुत सारे कीवर्ड आपको मिलेगा। तो उस कीवर्ड को जिस पेज में आप टारगेट करोगे उसको आपने बैकलिंक्स उतना नहीं क्रिएट किया होगा, ठीक है। तो जिस पेज में आपने बहुत सारे बैकलिंक्स क्रिएट किया होगा उस पेज से और उस पेज को इंटरलिंकिंग दो जो आपको बैकलिंक्स अभी तक क्रिएट नहीं किया, ठीक है, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। और उस टाइप का जो पेज आप इंटरलिंकिंग करोगे वो रैंकिंग में आएगा और आपका वेबसाइट का जो टॉपिकल अथॉरिटी है वो भी इंक्रीज होते रहेगा। उसके बाद आता है कि नंबर 3, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने देखा कि most of the blogger most of the times ये चीज़ इग्नोर कर देता है कि वो एग्जिस्टिंग पेज और कीवर्ड के ऊपर काम नहीं करता, वो इग्नोर कर देता है। आपको ये चीज़ बहुत ही ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि 20 या 30 पेज अगर आपने पब्लिश कर दिया, ठीक है, तो कुछ दिन बाद आप देखोगे कि उस कीवर्ड में आपको कुछ थोड़ी बहुत रैंक मिल रहा है, ठीक है। ऐसे नहीं होगा कि कुछ भी रैंक नहीं मिला। अगर आप सही तरीके से प्रॉपर वे अगर आप कीवर्ड रिसर्च करोगे इनिशियल स्टेज अच्छा खासा वहाँ पर रैंकिंग मिलेगा, ठीक है। तो अब आज जाके आपको देखना पड़ेगा आप जिस पोजीशन में रैंक कर रहे हो, ठीक है, तो उस पोजीशन में आपका जो कीवर्ड आप सर्च कंसोल में देख सकते हो कि ऐसे बहुत सारे कीवर्ड आपको मिलेगा जो कि आपको उस पेज में बूस्ट करने के लिए हेल्प करेगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हाँ, एक क्लाइंट का वेबसाइट है जो इसके ऊपर हम लोग अभी ऑन पेज का काम कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि ये जो पेज का URL है, तो इसमें आप देखो कि custom DTF print heat transfer, ठीक है। तो इसी तरह एक कीवर्ड को ये पेज में टारगेट कर रहा है, लेकिन गूगल क्या सजेस्ट कर रहा है, ये जो पेज है कौन सी कीवर्ड के ऊपर रैंक करना चाहिए, ये आप देख सकते हो कि ये गूगल सजेस्ट कर रहा है कि आप DTF printing online इस कीवर्ड को टारगेट कर सकते हो इस पेज में, ठीक है। तो आपको ये कंटेंट जब आप पब्लिश कर दोगे ना, तो आपको देखना पड़ेगा कि आप पब्लिश करने के बाद गूगल आपको कौन सी कीवर्ड को सजेस्ट कर रहे हैं अपने पेज में टारगेट करने के लिए, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं आपको कहूँगा कि 80% आप इस पर फोकस करो, ठीक है। जब कीवर्ड आप टारगेट कर लेंगे एक नए नए पेज के ऊपर, तो आपको बार बार उसको चेक करना पड़ेगा कि आप कौन सी पोजीशन में किस तरह से आप रैंक कर रहे हो, ठीक है। तो गूगल सर्च कंसोल आप यूज़ करोगे, ये बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन आपको दे देता है, ठीक है। और बाकी जो 20% है वो 20% क्या होगा, आप नए नए कीवर्ड को टारगेट करते रहोगे, ठीक है। तो आपका 80% टाइम जो इन्वेस्ट करना पड़ेगा वो है कि एग्जिस्टिंग कीवर्ड के ऊपर जो अभी आप रैंकिंग कर रहे हो, लेकिन उस कीवर्ड को आपने अच्छे तरीके से टारगेट नहीं किया, ठीक है। और 20% आपको टारगेट करना पड़ेगा न्यू कीवर्ड के ऊपर, ठीक है। सो नंबर 4 में आता है कि you must run a business on your website.
इसका मतलब है कि आप अपने वेबसाइट में सिर्फ लिखते ही रहोगे, ऐसे अब नहीं चलेगा। सो गूगल चाहते हैं कि आप अपने वेबसाइट में कुछ बिजनेस टाइप्स का कुछ स्टेटस वहाँ पर लगाओ, जैसे कि आप ऑनलाइन में कुछ सेल करना चाहते हो, वो सर्विस हो गया, कोई प्रोडक्ट हो गया, ठीक है, कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह हो गया, ठीक है। तो ऐसी तरह से आपको अपने वेबसाइट में सर्विस टाइप का कुछ सेल करना पड़ेगा। तो ये जो साइट है thedartbag.com, इसका ट्रैफिक आप देख सकते हो 5.5 के ट्रैफिक है। मोस्ट ऑफ the type यहाँ पर आप देखने को मिलेगा ब्लॉग रिलेटेड जितने भी कीवर्ड है वहाँ पर रैंक होगा। अच्छा, तो ये साइट अगर आप चेक करोगे ना तो देखोगे कि इसमें बहुत सारे ऐसे ई कॉमर्स प्रोडक्ट मिलेगा आपको, ठीक है, जो कि ऑनलाइन में सेल कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो कि इसका प्राइसिंग भी यहाँ पर ऑलरेडी डिटेल में दे चुका है। और उसके बाद अगर आप इस साइट का ब्लॉग सेगमेंट में जाओगे, ये ब्लॉग सेगमेंट में अगर जाओगे ना तो आपको यहाँ पर बहुत सारे कीवर्ड देखने को मिलेगा जो कि ये टारगेट कर रहा है, ठीक है। आप देख सकते हो कि 14 पेज ऑलरेडी यहाँ पर है और ये अच्छा खासा ट्रैफिक भी यहाँ पर गेन कर रहे हैं गूगल से। तो इसका मतलब ये है कि आप अपने वेबसाइट में कुछ ना कुछ सर्विस सेल करो, ठीक है। ये हो सकता है कि आप कोई PDF वगैरह, कोई लेसन्स जो कि आप टीच कर सको, ठीक है, वो वहाँ पर ऐड कर सकते हो, कोई PDF वगैरह आप सेल कर सकते हो, ठीक है। और ऐसे बहुत सारे ड्रॉप शिपिंग का जो प्रोडक्ट होता है, ठीक है, अली एक्सप्रेस, वहाँ पर लेके आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हो, ताकि आपका वेबसाइट में ब्लॉगिंग के साथ साथ आप ई कॉमर्स का टाइप का जो स्ट्रेटेजी आप यहाँ पर ऐड कर सको, ठीक है। तो इस तरह आपको लेकर चलना पड़ेगा और उसके साथ साथ EEAT के ऊपर भी काम करना पड़ेगा। तो EEAT के बारे में मैंने अलग से 4 वीडियो बनाया था, ठीक है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखना ताकि आपका वेबसाइट का ऑथोरिटी इंप्रूव हो जाए, ठीक है। अच्छा, नंबर 5 में आता है कि keyword cannibalization and the most important thing is keyword intent. ये दो चीज़ अगर आप इनिशियल स्टेज में केयरफुल नहीं रहोगे तो आपको रैंकिंग तो मिलेगा, लेकिन कुछ दिन बाद ही आपका साइट गूगल में पेनल्टी खा जाएगा। इसका रीज़न यही है, गूगल कैनिबलाइजेशन का मतलब यही है कि दो पेज आपस में लड़ाई कर रहे हैं कौन गूगल में रैंक करे, ठीक है। तो मान के चलो मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पर सर्च करूँ can dog eat banana, अच्छा यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर मैं इस कीवर्ड को टारगेट करूँ can dog eat banana peel, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि can dog eats banana peels every day, ये भी एक अलग सा कीवर्ड हो गया। Can puppy eat banana peel, ये भी एक कीवर्ड हो गया।
Can dog eat banana skin UK, ये भी एक कीवर्ड हो गया। हालांकि ये उतना फोकस नहीं कर रहा है ब्लॉग के थ्रू, ये कुछ अलग टाइप से कीवर्ड है, तो किसी और कीवर्ड को देख लेते हैं। अच्छा, does dog eats banana peels, ठीक है, can you eat banana peels dog. अच्छा, तो इसका मतलब यही है कि अगर ये जो कीवर्ड आप different different types of keyword आपको मिल रहा है, लेकिन इसका इंटेंट क्या है, सेम है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि अगर जिस कीवर्ड को आप टारगेट कर रहे हो उसके साथ साथ और भी जो रिलेटेड कीवर्ड आपको देखने को मिलेगा ना, उसका इंटेंट अगर सेम हो जाएगा तो आप वो कीवर्ड को दूसरे पेज में टारगेट नहीं कर सकते। अगर उसको टारगेट करते रहोगे तो दो पेज अलग से लड़ाई करने लगेगा कि वो कौन रैंक करे गूगल के फर्स्ट पेज पर, इसीलिए वो दोनों पेज ही वहाँ पर रैंक नहीं करता, ठीक है। तो आपको देखना पड़ेगा आप जिस कीवर्ड को टारगेट करना चाहते हो उस कीवर्ड में आपका इंटेंट फुलफिल हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो इस कीवर्ड को अगर मैं टारगेट करूंगा तो इसके अंदर जितने भी सारे कीवर्ड यहाँ पर दिख रहे हैं ना, एक ही पेज में टारगेट कर दूंगा, ठीक है। तो अगर इसको मैं सर्च कर दूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो और भी बहुत सारे कीवर्ड आपको यहाँ पर मिलेगा। What happen if a dog eats banana peel, ठीक है। तो ये एक डिफरेंट कीवर्ड आपको लग सकता है, लेकिन इसका इंटेंट और ये जो कीवर्ड का इंटेंट मोरलेस सेम है, ठीक है। तो आप इस दोनों कीवर्ड को दोनों अलग अलग पेज में टारगेट नहीं कर सकते, ठीक है। अगर टारगेट करोगे तो मोस्ट ऑफ the times ये कीवर्ड कैनिबलाइजेशन इशू आ जाता है, ठीक है। तो उसमें दोनों पेज ही रैंक नहीं होता। सो ये 5 hacks जो मैं आपको बताया ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, आप इसको ज़रूर अपने SEO project में अप्लाई करते रहो, ठीक है। तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अच्छा, तो लास्ट में आपको जो बताया था कि बोनस पे मैं बताऊंगा। अच्छा, यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो साइट है मैं आपको दिखाऊंगा इसका ट्रैफिक वैल्यू कितना है और ये क्यों फॉल कर रहा है, ठीक है। ये भी मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश करूंगा। अच्छा, ये साइट आप देख सकते हो कि मैं अगर SEMrush में इसको ओपन करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो साइट है, ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पर ओपन करके भी दिखाता हूँ। इस साइट का अभी ट्रैफिक एकदम जीरो हो गया। तो इसका रीज़न क्या हो सकता है? मेरे हिसाब से मैं आपको कुछ यहाँ पर वैल्यू ऐड करना चाहता हूँ कि ये रीज़न क्या था। अच्छा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि dog training guide, dog feeding guide, dog grooming, behaviour, exercise, mixed. अच्छा, तो यहाँ पर आप कुछ प्रोडक्ट के बारे में यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं कि Best brushes, best adjustable, best harness for dachshund. तो मैंने देखा कि यहाँ पर आप देख सकते हो dog collar, dog harness, clipper, brushes. तो ये जो गलती किया, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैटेगरी या आप नीश कह सकते हो, एक ही साइड में स्टार्ट करने लगे। हालांकि इसका उतना अथॉरिटी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका कोई EAT increase करने का कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। तो अगर आप इसका सोशल मीडिया प्रोफाइल भी चेक करोगे तो उतना अच्छा रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। आप देख सकते हो कि ये सारे के सारे जो सोशल मीडिया का है तो उसमें उतना अच्छा रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन इसका गलती यही है कि ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीवर्ड को टारगेट करने लगे, जो कि एकदम गलत है, ठीक है। तो ये क्या कर सकता था, एक पर्टिकुलर नीश के ऊपर काम कर सकता था, जैसे कि डॉग फीडिंग गाइड हो गया, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ फीडिंग के ऊपर ये बात कर सकता था, ठीक है। तो सिर्फ यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये फीडिंग के ऊपर बात करने डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीवर्ड को भी स्टार्ट करने लगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि फीडिंग के ऊपर सिर्फ एक ही कंटेंट डाला है, ठीक है। ये एक पिलर पेज पब्लिश करके जस्ट छोड़ दिया, और उसके साथ साथ यहाँ पर साइन that dog, तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीवर्ड को अलग अलग पेज में टारगेट करते लगे, जो कि एक नैरो निश नहीं है, ठीक है। तो अगर वो नैरो निश करते टारगेट करते रहे तो अच्छा होता और लॉन्ग टाइम रैंकिंग में आ जाता। अच्छा, तो और एक साइट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये साइट था bringjackshome.com, bringjacksonhome.com। अच्छा, तो इसमें भी वही गलती कर रहा, ठीक है। तो अगर आप डॉग्स उसका जो कैटेगरी है उसको विजिट करोगे तो यहाँ पर आप देखने को मिलेगा कॉलर हो गया, ठीक है। उसके बाद GPS collar, अच्छा ये कॉलर को अभी टारगेट कर रहा है, जापानीज डॉग नेम, ये डिफरेंट कीवर्ड हो गया, black and white dog name, ठीक है, स्पेनिश डॉग नेम, ये अलग अलग कीवर्ड को टारगेट करते रहता है, ठीक है। तो when to stop searching for a lost dog, ठीक है। तो इसका मतलब है कि इसका जो नैरो निश है ना, ये यहाँ पर कवर नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये हो सकता है सिर्फ डॉग के जो नेम है वो टारगेट कर सकता था, लेकिन क्या किया, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीवर्ड को ये टारगेट करने लगे। तो मैं ये आपको ट्रैफिक का भी दिखाता हूँ। अभी इसका ट्रैफिक 435 यहाँ पर शो हो रहा है, लेकिन एक टाइम था जब उसका ट्रैफिक 3000 के आसपास था, ठीक है।
तो एक्चुअली में होता है कि जब एक टॉपिकल अथॉरिटी के ऊपर काम नहीं करोगे ना, तो लो कॉम्पिटिटिव जो कीवर्ड है उसके ऊपर आप रैंक कर जाओगे, लेकिन लॉन्ग टाइम वो नहीं चलेगा, ठीक है। अगर आप टॉपिक क्लस्टर लेके टॉपिकल अथॉरिटी की इंक्रीज करोगे तब जाके आपको एक लॉन्ग टाइम रैंक मिलता है, ठीक है। तो ये एक गलती था। तो मैं अभी उसका बैकलिंक्स वगैरह वो भी अभी चेक नहीं कर रहा, मैं ओवरऑल एक आइडिया आपको यहाँ पर शेयर करना चाहता था, ठीक है। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ नीश को टारगेट कर रहा है, इसलिए उसका टॉपिकल शो नहीं कर रहा गूगल के पास, ठीक है। अच्छा, तो और एक साइट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये साइट आप देख सकते हो कि इसका ट्रैफिक क्या है, कितना अच्छा तरीके से काम कर रहा है, ये आप देख सकते हो। डॉग ट्रेनिंग, ठीक है। तो डॉग ट्रेनिंग के अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन यहाँ पर पब्लिश कर चुका है, ठीक है। तो अगर आर्टिकल में जाओगे तो एक्टिविटीज़ के ऊपर डिफरेंट टाइप्स ऑफ आर्टिकल यहाँ पर आपको देखने का, मेकिंग मेटल, टाइम इंटरेस्टिंग। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है, ये उस कीवर्ड को टारगेट नहीं कर रहा है जिसका बहुत हाई सर्च वॉल्यूम है। ऐसे बहुत सारे कीवर्ड आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जिसका कोई सर्च वॉल्यूम नहीं, लेकिन वो फिर भी यहाँ पर टारगेट कर रहा है। इसका मतलब यही है कि ये चाहता है कि एक टॉपिक के ऊपर अथॉरिटी बिल्डअप हो, हालांकि उसका कोई सर्च वॉल्यूम नहीं है, फिर भी ये ऐसी तरह कीवर्ड को टारगेट करते रहते हैं। अच्छा, तो यहाँ पर आप देखोगे ना तो आप देख सकते हो अराउंड 10 के ट्रैफिक है, ठीक है। ये लॉन्ग टाइम में अभी रैंक कर रहा है, ठीक है। तो प्रॉपर वे से काम करने का फ़ायदा ऐसे होता है कि अगर आप प्रॉपर वे में एक साइट को लेके चलोगे, उसका टॉपिकल अथॉरिटी एक टॉपिक के ऊपर बिल्डअप करते रहोगे और EET के ऊपर काम करते रहोगे तो अच्छा लॉन्ग टाइम आपको रैंकिंग मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो पर्सन यहाँ पर इसका बिहाइंड में है उसका इंफॉर्मेशन यहाँ पर है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये जो टीम है इसके बारे में भी यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसका देख सकते हो कि ये एक रियल EAT के ऊपर काम कर रहा है, ठीक है। तो अगर आप इसका यूट्यूब चैनल में चले जाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये फ्रीक्वेंटली इसका वीडियो भी पब्लिश करते रहते हैं। अच्छा, उसके बाद अगर आप उसका फेसबुक पेज में जाओगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि उसका एंगेजमेंट भी बहुत अच्छा है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो कि तो कहने का मतलब है कि अगर आप प्रॉपर तरीके से काम करोगे एक नीश के ऊपर जिसका अथॉरिटी आप थोड़ी थोड़ी उसके ऊपर बिल्डअप करते जाओगे, तब जाके आपको लॉन्ग टाइम में रैंक मिलेगा। अच्छा, और एक चीज़ मैं आपको ये जो साइट है ये इसका ट्रैफिक आप अगर देखोगे ना तो आप शॉक हो जाओगे। आप देख सकते हो कि कितना फ्रीक्वेंटली इसको ट्रैफिक मिलने लगे।
ये कीवर्ड का ग्राफ है, इस टाइप का कीवर्ड के ऊपर टारगेट कर रहे हैं। लेकिन मैं एक चीज़ आपको कहना चाहता हूँ कि जो साइट शॉर्ट टाइम में बहुत अच्छा ट्रैफिक ले लेता है ना, वो साइट बहुत जल्द टिक नहीं रहता, ठीक है। इसका रीज़न यही है कि अगर आप साइट को देखोगे एक बार, ये साइट, ठीक है, तो आप देख सकते हो डिफरेंट टाइप्स ऑफ नीश के ऊपर ये बात करना चाहते हैं, जैसे कि डॉग हेल्थ, डॉग डाइट, ठीक है, डॉग बिहेवियर, डॉग ब्रीड, ठीक है। तो एक भी नीश के ऊपर ये टॉपिकल अथॉरिटी इंक्रीज नहीं कर रहा है, तो I don't think कि ये लॉन्ग टाइम चलेगा, ठीक है। इसको भी एक दिन पेनल्टी लगने वाले, तो मैं उसको मॉनिटर करते रहूँगा। आप देख सकते हो ये जो कंटेंट है इसमें क्या है, सिर्फ एक लॉन्ग कंटेंट पोस्ट करके छोड़ दिया। इसमें ज़्यादातर आप देख सकते हो कि FAQ type का क्वेश्चन है, ये हो सकता है कोई AI वगैरह यूज़ करते हुए यहाँ पर पोस्ट किया होगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका कलर देखिए, ये यूज़र फ्रेंडली भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखने लगोगे ना तो आपका आंखों में उतना अच्छा फील नहीं आएगा, ठीक है। तो इसी तरह एक चीज़ का आपको देखना पड़ेगा। आप जिस यहाँ पर आप और भी चीज़ देखना होगा कि यहाँ पर ये जो साइड है इसका EAT के ऊपर कुछ भी काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो मैं यही चीज़ आपको दिखाना चाहता था कि आप जिस साइट के ऊपर काम करोगे वो उसका नीश नैरो होना चाहिए, ठीक है। अगर आप नैरो नीश के अंदर काम करते हुए पूरा टोटल टॉपिक के कवर कर लोगे ना, तब जाके आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैटेगरी के टारगेट कर सकते हो, ठीक है। तो इनिशियल स्टेज में आप सिर्फ नैरो नीश के ऊपर काम करो। So guys, I hope this video is very helpful for you. अगर इस वीडियो को अगर अच्छे लगे आपको तो प्लीज़ इसको लाइक कर दो और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखो ताकि SEO related ऐसे इन्फॉर्मेशन मिलते रहे। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत जल्दी मैं फ्रीलांसिंग के ऊपर बहुत सारे वीडियो लाने वाला हूँ, तो उसके लिए मैं इस चैनल को भी फॉलो करते रहो।